हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। दोस्तों ये इतिहास का प्रैक्टिस सेट 19 है और ये इससे पहले 18 सेट आ चुके हैं। तो अगर आपको सारे प्रैक्टिस सेट लगाने हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है हिस्ट्री के प्लेलिस्ट का, आप वहां से लगा सकते हो। अदरवाइज इस PDF जब आपको मिल जाएगा तो यहाँ से भी क्लिक करके आप सारे लगा सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का और टेलीग्राम पे सारे PDF आपको मिल गए हैं। मंथली CurrentAFFAIRS के हमने भेज दिए हैं, जितने भी प्रैक्टिस सेट अभी नए आए हैं वो, और फाइल सेक्शन में आप जाओगे तो पुराने भी सारे प्रैक्टिस सेट आपको मिल जाएगा। काइंडली उसे लेकर के कहीं आप सेंड कर लेना किसी दूसरे टेलीग्राम अकाउंट पे, जो आपके पास वो रिकॉर्ड रहेगा। चलिए पहला क्वेश्चन आज का देखते हैं। रूल सेम है, 3 से 5 सेकंड आपको टाइम दिया जाएगा, उस टाइम में आपको आंसर करना है और उसका जवाब देना है। ठीक है, बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना किसने की थी? Establishment of dual system in Bengal, ये किसने की थी? द्वैध शासन, डबल गवर्नमेंट। आपको पता ही है ड्यूअल गवर्नमेंट क्या है, नहीं पता है तो हमारे मॉडर्न हिस्ट्री के जो प्लेलिस्ट है उनको देखिए, आपको पता चल जाएगा। किसने की थी? क्लाइव, लॉरेंस, डलहौजी और ऑकलैंड। कौन सा ऐसा गवर्नर जनरल था? बहुत लोगों के सही आंसर हो रहा है, वेरी गुड। रॉबर्ट क्लाइव जो था इस 1757 से लेकर के और ये सिस्टम ये लागू करता है और ये 1773 तक रहता है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। फिर यहाँ 1773 में चेंज हो जाता है। अगला है हमारा क्वेश्चन, नील दर्पण के लेखक कौन है? नील दर्पण के लेखक कौन है? Author of Neel Darpan, Sharat Chandra Chatterjee, Bankim Chandra Chattopadhyay, Subhash Chandra Bose, Arvind Ghosh. ठीक है, बहुत लोग सही आंसर कर रहे हैं। ये बताना है कि इसका थीम क्या है, ये नील दर्पण जो लिखा गया है ये कौन से आंदोलन इसके थीम है, बताइए। तो ये इंडिगो रिवोल्ट जो हुआ था, इंडिगो रिवोल्ट 1860 के आसपास, इसके बारे में ये पूरा नील दर्पण बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है। ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। हंटर कमीशन किससे संबंधित है? हंटर कमीशन किससे संबंधित है? Hunter commission related with education, technology, state and human development, किससे संबंधित बताइए, किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर हंटर कमीशन, ये एजुकेशन के लिए लाया गया था, टेक्नोलॉजी के लिए, स्टेट या ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए। तो ये हंटर कमीशन लाया गया था एजुकेशन के लिए। इसे याद करने का ट्रिक है, एजुकेशन पे हंटर चला दिया इसने। ठीक है, किस पे? एजुकेशन पे हंटर चला दिया। Okay, Hunter commission education. अगला है, निम्न में से कौन क्रिप्स मिशन का सदस्य नहीं था? मोस्ट प्रोबेबली आपके एग्जाम में काफी बार आ भी चुका है ये क्वेश्चन। क्या होगा इसका राइट आंसर? क्रिप्स मिशन का कौन मेंबर नहीं था? Stafford Cripps, A V Alexander, Pethick Lawrence और लॉर्ड माउंटबेटन।
बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका? लॉर्ड माउंटबेटन इसके सदस्य नहीं थे। आपको पता ही है क्रिप्स मिशन कब आया था? 1942 में, है ना, 1942 में। और 1945 में क्या आया था? Cabinet mission. दोनों में आपको अंतर याद रखना है। इसमें तीन मेंबर थे, एबी अलेक्जेंडर और Pethick Lawrence, Stafford Cripps. Lord Mountbatten हमारे अंतिम वायसराय थे जिनके समय में भारत और पाकिस्तान की का बंटवारा हुआ। ब्रिटिश संसद के प्रथम भारतीय सदस्य कौन थे? Who was the first Indian member of British Parliament? British Parliament के प्रथम भारतीय सदस्य, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और एग्जाम में आ भी चुका है आपके। दादा भाई नौरोजी, राजा राम मोहन रॉय, बदरुद्दीन तैयब जी और इनमें से कोई नहीं। कौन है राइट आंसर, कौन है बताइए? बदरुद्दीन तैयब जी और दादा भाई नौरोजी में कंफ्यूजन। देखिए दादा भाई नौरोजी जो थे ये हाउस ऑफ कॉमन्स के मेंबर थे वहां ब्रिटेन में, काफी अमीर घराने से थे। और एक चीज इनके बारे में याद रखना, इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन है एक बार लंदन में कराने का कोशिश भी किया था। वहां का जो सेशन होता था उसे लंदन में कराने की कोशिश भी की गई। निम्न में सबसे पहला आंदोलन कौन है? First movement from the following. Champaran Satyagraha, नील आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन। सबसे पहला आंदोलन इसमें से कौन है, आपको क्या लगता है? इसमें से सबसे पहला है नील आंदोलन। ये 1858-60 के दशक की बात है। ये जो है स्वदेशी 1905, चंपारण 1917 और भारत छोड़ो आंदोलन कब है? 1942। तो सबसे पहला कौन हो गया? भारत छोड़ो आंदोलन। अगला है महाराष्ट्र में होम रूल की स्थापना किसने की थी? महाराष्ट्र की बात करिए, ऑप्शन देख लीजिए, चार ऑप्शन है आपके सामने, कौन है राइट आंसर? चलिए ठीक है, गुड। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। गांधी जी ने कैसर हिंद की उपाधि कब लौटाई? When did Gandhi ji return the title of Kaisar Hind? Jallianwala Bagh हत्याकांड, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन, कब लौटा दिया गांधी जी ने, किस के बाद इनमें से? तो ये था जालियांवाला बाग हत्याकांड जिसमें 13 अप्रैल 1919 को ये हुआ था और इसी के बाद ये लौटाया गया था। और रविन्द्रनाथ टैगोर ने भी एक उपाधि लौटाई थी, क्या नाम था उस उपाधि का? सर की उपाधि उन्होंने लौटाई थी। कैसर हिंद की उपाधि गांधी जी को कब मिली थी आपको पता है? गांधी जी को कैसर हिंद की उपाधि बोअर युद्ध के दौरान। बोअर युद्ध क्या है? ये विदेश में युद्ध चल रहा था और इन्होंने एक एम्बुलेंस कॉर्प्स की स्थापना की थी, एम्बुलेंस कॉर्प्स की, जो वहां घायल जो लोग थे उनकी सहायता करता था बोअर युद्ध में। तो इसके लिए इनको ब्रिटिश गवर्नमेंट उस समय जब ये भारत में फेमस नहीं थे, इनको कैसर हिंद की उपाधि दी गई थी 1914 में जब ये रिटर्न होकर भारत आए थे उस समय।
लेकिन बाद में इन्होंने ये वापस कर दिया। Young India was started as a weekly by, Young India को साप्ताहिक रूप से शुरू किया गया था। किसने शुरू किया था यंग इंडिया को? Home Rule Party, Extremist Party, Ghadar Party और स्वराज पार्टी। बताइए, यंग इंडिया और नवजीवन। चलिए इसको समझते हैं। नवजीवन महात्मा गांधी का था। यंग इंडिया जो है ये होम रूल पार्टी के द्वारा शुरू किया गया था। ये न्यूज़पेपर है और ऐसा माना जाता है कि इसके पीछे जो है एडिटर वो एनी बेसेंट थी। Which journal was not associated with revolutionary activities? कौन सी पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से जुड़ी नहीं है? Sandhya, Yugantar, Ghadar and Young India. कौन सी नहीं है इनमें से बताइए? संध्या, युगांतर, गदर या यंग इंडिया, कौन सी पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से नहीं जुड़ी है? और ये है यंग इंडिया। मैंने पहले ही बताया था, युगांतर, गदर और संध्या ये तीनों क्रांतिकारी पत्रकारिता से संबंधित है, मतलब इसमें रिवोल्यूशनरी एक्टिविटी के बारे में ज्यादा बताया गया है। First newspaper published by Indians in English language, भारतीयों द्वारा अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन था? तो ये था हिंदू पैट्रियट। ठीक है, ये मैक्सिमम लोगों का गलत हो रहा है। अगला है the first editor of journal Indian Opinion. Indian Opinion के पहले जो एडिटर थे वो कौन थे? ये हमने अच्छे से महात्मा गांधी चैप्टर में पढ़ा भी है। कौन से थे बताइए? पहले एडिटर थे महात्मा गांधी। और ये इंडियन ओपिनियन कहाँ छपता था? चार भाषाओं में, साउथ अफ्रीका में छपता था। Political mentor of Mahatma Gandhi कौन से थे ये? ये ऑप्शन इस पे ध्यान नहीं दीजिएगा, ये एक्स्ट्रा में लिखा गया है। गोपाल कृष्ण गोखले, अल्बर्ट वेस्ट, महादेव देसाई एवं मनसुख लाल नागर। कौन थे महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु, जिन्होंने राजनीति पे इनकी इतनी अच्छी कॉन्सेप्ट इनको दिया और बहुत हेल्प किया इन्होंने। तो ये थे महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले। और इनके गुरु कौन थे? महादेव गोविंद रानाडे। और उनके गुरु कौन थे? केशव चंद्र सेन। और उनके गुरु कौन थे? राजा राम मोहन राय। तो ये गुरु का सीरीज है, ये आपको याद है तो ठीक है, अदरवाइज कोई बात नहीं, मैं चूंकि डीप हिस्ट्री की बात कर रहा हूँ। अब बात करते हैं ये क्यों थे। इन्होंने कहा था, गांधी जी जब 1914 में भारत आए, पता है ना, 9 जनवरी 1915 को ये भारत पहुंचे, 1914 में ये चले थे, तो तब से हम लोग प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं उसी तारीख को।
और इन्होंने गांधी जी से आग्रह किया था कि आप आंख खोलकर और कान और मुंह दोनों बंद करके पूरे भारत का भ्रमण करें, भारत को घूमें स्थिर से। क्यों? क्योंकि भारत को ऑब्जर्व करने से क्या होगा, वास्तविकता क्या है इस भारत की, ये पता चल जाएगा। ठीक है, इन्होंने ही ये सजेस्ट किया था कि भारत की वास्तविकता आपको पता चल जाएगी, है ना। तो ये किसका then है? महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु का। चलिए, first Indian history who called the 1857 as the Indian independence. History के राइटर कौन थे जिन्होंने इस 1857 के वार को फर्स्ट इंडियन इंडिपेंडेंस वार कहा था? वॉर ये किसने कहा था? मतलब 1857 की क्रांति को पहला भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का क्रांति किसने कहा था? चार ऑप्शन है, VD Savarkar, RC Majumdar, SN Sen, Ashok Mehta. देखिए ये फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस ये कहा था VD Savarkar ने, विनायक दामोदर सावरकर, ये याद रखिएगा, इन्होंने फर्स्ट इंडियन कहा था। अलग अलग लोगों के व्यू हैं इस पे। चलिए अगला है, When did Queen Victoria declare the taking over of Indian administration under British Crown? कब इन्होंने डिक्लेयर किया था? 1 नवंबर 1858, 31 दिसंबर 1857 और 17 अगस्त 1858। कौन है राइट आंसर क्या है इसका? 1 नवंबर 1858। ठीक है, अगला है असबाब ए बगावते हिंद, ये किसकी रचना है, किसने लिखा था इसे? असबाब ए बगावते हिंद किसने लिखा था? सर सैयद अहमद खान ने। The official historian of Indian freedom struggle 1857 was. Official historian मतलब किन्होंने, आधिकारिक इतिहासकार कौन थे 1857 के, जिन्होंने सरकार ने अपॉइंट किया था इन्हें कि आप 1857 की क्रांति को, एक होता है ना क्रोनोलॉजिकली, यानी कि लिखते चलिए क्या क्या वाकई में हुआ था। ये थे SN Sen. SN Sen एक जो है वो राइट आंसर होगा। अगला है who was the governor general during 1857? कौन था गवर्नर जनरल 1857 के टाइम में? Lord Canning, Bentinck, Dalhousie and, इसमें और इसमें आपको कंफ्यूजन हो रहा है, मैं समझ रहा हूँ। लॉर्ड कैनिंग थे। देखिए 1857 के समय लॉर्ड कैनिंग थी, क्योंकि इनका कार्यकाल 1856 में शुरू होता है। इसके पहले था लॉर्ड डलहौजी, जो कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, इसका सबसे फेमस है लैप्स, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। इसमें इसने क्या किया, जितने भी वारिस नहीं थे, आपने झांसी का नाम सुना होगा, बहुत सारे ऐसे रजवाड़े थे जिनकी वारिस नहीं थे, अलग अलग आरोप लगा करके, और इसको हड़प नीति कहते हैं। ये क्या करता था कि उनको आरोप लगा लेता था और उनका वो साम्राज्य हड़प लेता था। इसकी वजह से यह आंदोलन और ये 1857 की क्रांति हुई। तो ये गवर्नर जनरल उस समय नहीं था, it means कि ये काम करके निकल लिया। झेलना किसको पड़ा? कैनिंग को। याद ऐसे रखना है। बात समझ में आ गई? चलिए अब दो क्वेश्चन आपको कमेंट करना है जिसका आंसर मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया है। प्रीवियस जो हमारा ये प्रैक्टिस सेट है 18 number, Asiatic Society of Bengal established by, Asiatic Society किसके द्वारा स्थापित किया गया था? चार ऑप्शन है और इसका कमेंट में आप जरूर करिए। बुद्ध से संबंधित वैशाख पूर्णिमा के दिन घटित घटना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए मैं बार बार डाल रहा हूँ। ये दो क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करना है, साथ ही साथ आपके कुछ डिमांड हो तो हमें जरूर बताइए। Thank you so much.